गुरू शिष्य का चयन कैसे करता है? उनके लिलादमा चमक होना चाहिए, टेज होना चाहिए एक गुरू अपने ज्ञान को, अपने शिष्य को किस तरीके से देता है ये जानना बहुत रोचक हो तो जो गुरू होता है, वो शिष्य जो होता है वो अनपढ़ गुरू जो एक तरह से आप माल लेजए, उस नहीं जानता बोध है क्योंकि कहा जाता है राम से बड़ा कोई गुरू नहीं और हनुमान से बड़ा कोई शिष्य नहीं तो क्या जब शिष्य आता है गुरू के पास तो वो कुंड़ि देखते हैं, क्या देखते हैं तो कैसे चाहन कर लेते हैं जो आज कल तो जुरू भी बहुत सैसे हो गए है जो तद्काल मंत्र लेदे आने के तुरंद बात दे दे देते हैं तो चिंतनी विशय है और एक जो है जो भाई भतिजावाद पनपरहा है तो ऐसे बिशाग्त इस्तिती ना फैलाएं यह महत्रपूर विशय हैं जिन पे पूरे धरम को ही चर्चा करनी चाहिए बिल्कुल सभी संक्राचार से लेके एक सामान नीचे अस्तरतक का साधू को इस प शिला है या स्वयम प्रकट है चार पुजारी जाएंगे तभी पूजाओ चार पुजारी एक सात इंत्री करेंगे तभी यो पूजा चालू होता है उत्तर अदिकार के सार उत्तर दाईत और आज की जो इस्तिती है आप देख सकते हैं किस तरह से दो पार्ट में बटा कि अवे-टी रखोग जी खुटी अवे रधूजा जाज है झाल कि अवे गुजा है ये, तो वे दो इफुटाब कर दारी देक्टार? झाल